हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे channel mathematics by Azad sir में स्वागत है। और आज हम आपकी आठवीं क्लास की हिंदी की वर्कशीट नंबर तीस करने वाले हैं, जो कि इक्कीस दिसंबर इक्कीस जनवरी के लिए। सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे, अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। और आपने अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो बेटा हम शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। कहते हैं, प्यारे बच्चों, आप सभी ने लाख की चूड़ियाँ कहानी पढ़ी है। इस कहानी का मुख्य पात्र बदलू है, जो कि कहानी का मुख्य पात्र है। ठीक है जी। बदलू एक व्यक्ति का क्या है, नाम है, और हिंदी भाषा के व्याकरण की दृष्टि से संज्ञा है। व्यक्ति, किसी व्यक्ति का नाम क्या होता है, संज्ञा कहलाता है। अतः हम जानते हैं कि कोई भी नाम, चाहे वह किसी वस्तु का हो, स्थान का हो, जाति का हो या भाव आदि का हो, व्याकरण की दृष्टि से संज्ञा कहलाता है। ठीक है, अगर कोई भी नाम है, चाहे वो किसी वस्तु का है, स्थान का है, जाति का है या किसी का या भाव है, वो क्या कहलाता है आपका, संज्ञा कहलाता है। ठीक है, व्याकरण की दृष्टि से संज्ञा कहलाता है। तो देखिए आगे बेटा, कहता संज्ञा को के तीन भेदों में बांटा गया है। संज्ञा को कितने भेदों भेदों में बांटा गया बेटा, तीन भेदों में बांटा गया। पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा, जैसे यानी कि संज्ञा की परिभाषा आप पहले भी जानते हैं कि, कि किसी व्यक्ति के किसी वस्तु, स्थान या जाति के नाम को क्या कहते हैं हम, संज्ञा कहते हैं। किसी वस्तु या स्थान के नाम को क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा जो किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति के बारे में बता है, जैसे सुमित, महात्मा गांधी, दिल्ली, भारत इत्यादि, ये क्या है आपकी व्यक्तिवाचक संज्ञा है। कि भारत क्या है, व्यक्तिवाचक, पर्सनली एक, एक, एक ही देश का नाम है वो भारत है। ठीक है, दिल्ली एक ही है, महात्मा गांधी एक ही है, सुमित एक ही है। जातिवाचक जो पूरी जाति को बताता है, जैसे स्त्री जाति, आप जानते हैं स्त्री जाति बहुत सारी स्त्री हो सकती हैं, बालक बहुत सारे बालक, गाय बहुत सारी गायें, नदी बहुत सारी नदियाँ इत्यादि, यानी कि चरित्र, स्वभाव, वजन, आकार आदि द्वारा जानी जाने वाली संज्ञा, जो चरित्र के द्वारा, स्वभाव के द्वारा, वजन, आकार के द्वारा जानी जाती है, वह कहलाती है आपकी जातिवाचक संज्ञा। उसका थोड़ा भाववाचक संज्ञा, जिसमें भाव आता है, सिर्फ महसूस होता है, जैसे सुंदरता, आप नाप नहीं सकते, तोल नहीं सकते, वजन नहीं है उसका, ठीक है जी। नाजुक, प्रसन्नता इत्यादि, जिसमें कोई व्यक्ति नहीं है और ना आकार या वजन है, परंतु उसका क्या है, अनुभव होता है, महसूस कर सकते हैं आप उसे। ठीक है बेटा, अब आगे देखते हैं बेटा, कुछ व्यक्ति ये उसने कह रखा है आपको, आगे देखते हैं बेटा आप, कहता है व्यक्तिवाचक संज्ञा, कुछ बॉक्स उसने बनाकर हमें दिए हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा के, जातिवाचक के, भाववाचक के, सोचना है हमें। और नीचे हम देखते हैं क्या दिया है उसने नीचे हमें बेटा, नीचे उसने हमें दिया ये, ये क्वेश्चन के हिसाब से हमें सोचने। तो कहता है निम्नलिखित शब्दों संज्ञा के भेदों के अनुसार छांट कर उपयुक्त बादल में लिखिए। ये आपको बादल बना रखे हैं, ये नीचे आपको कुछ संज्ञा दे रखी है, इन बादल में आपको छांट कर बेटा लिखनी है। ठीक है, जैसे बदलू, बदलू तो क्या है बेटा, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, तो इसी बादल के अंदर आ जाएगी बेटा। अब बहुत सारे हैं तो बेटा इसमें तो आ नहीं पाएंगे, तो मैं इसको छोड़ा लिखने की कोशिश करूँगा, बादल के बाहर भी आपको बादल में लिखना है। ठीक है बेटा, तो क्या आ गया, बदलू आपका जातिवाचक संज्ञा हो गई, सॉरी बदलू।
बदलू बेटा, ठीक है। और जातिवाचक संज्ञा कौन सी बेटा? रुचि। और किसका नाम है इसमें बेटा? रुचि। रुचि एक नाम है, ठीक है, इंटरेस्ट भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, नाम के समझ सोचेंगे। ये है आपका रुचि, रुचि हो गई बेटा। और क्या है आपका बेटा? हिमालय भी एक नाम है, एक ही है, पर्टिकुलर चीज है, व्यक्तिवाचक है, तो क्या हो गया आपका? हिमालय, ठीक है। और क्या है बेटा इसमें? मोहन, मोहन भी एक नाम है। तो ये सब के सब आपकी किसमें आ गए बेटा? व्यक्तिवाचक के अंदर आ गए, ठीक है। अब जातिवाचक में हम देखते हैं बेटा, बेलन, मचिया, ये सब जातिवाचक हैं। आदमी भी जातिवाचक है, ठीक है। तो लिख देते हैं हम यहाँ पर बेलन, बहुत सारे बेलन हैं। मचिया किसी पूरी जाति को दिखाता है, मचिया। आदमी, ठीक है, बहुत सारे आदमी हैं, जातिवाचक है, सबको आदमी कहा जाता है। मकान, बहुत मकान है भैया। शहर, पूरी जाति है ये शहर, ठीक है बेटा, जातिवाचक संज्ञा है। और आपका देश, और कहाँ बेटा लास्ट में आपका ये है देश, ये भी आपकी क्या है, जातिवाचक संज्ञा में आता है। और बाकी जो बच गया बेटा वो सब क्या है आपका भाववाचक संज्ञा। जाहिर सी बात है क्या क्या बच गया, स्वभाव, क्या बच गया बेटा, स्वभाव, ठीक है, आपका स्वभाव कैसा है, ये भाववाचक है, स्वभाव महसूस होता है सिर्फ, ठीक है। और व्यथा यानी कि दुख, बेटा व्यथा क्या है आपको, क्या दुख है, क्या परेशानी है, तो महसूस नहीं हो, महसूस होती है सिर्फ, दिखती नहीं है। उसके बाद मिठास, मिठास भी क्या है बेटा महसूस करते हैं हम, दिखती तो है नहीं कि कितनी मीठी है। और क्या है बेटा इसमें आगे देखते हैं हम, क्रोध और दौड़, क्या बेटा दौड़, और आपका है क्या क्रोध, ठीक है बेटा, क्या है आपका क्रोध। ये सब आपके क्या है बेटा भाववाचक संज्ञा हो गई। अब देखते हैं बेटा हम आगे क्या कहता है दूसरा क्वेश्चन कहता है, ये तो हमने पढ़ लिया दूसरा क्वेश्चन, भारत एक विशाल देश है, संज्ञा छांटने। भारत एक विशाल देश है, इसके अंदर आपको संज्ञा छांटनी है, कौन कौन सी संज्ञा आपके पास है। देखो तो देखो बेटा पहले भारत के बारे में छांटते हैं हम। भारत है इसके अंदर एक वर्ड, और एक इसके अंदर विशाल है, और आपका देश है। क्या है बेटा देश, ठीक है। तो हम इनको सबको बताते हैं क्या क्या है। हम जानते हैं भारत क्या है बेटा, एक पर्टिकुलर चीज़ है, तो ये क्या है व्यक्तिवाचक संज्ञा, किसी देश का नाम है, किसी का नाम होता है तो व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाती है। ये क्या है आपका व्यक्तिवाचक, ठीक है, संज्ञा। क्या लिख देंगे बेटा आप, आगे लिख कर देंगे, क्या लिख देंगे आप यहाँ पर, क्या है संज्ञा, ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा। विशाल, विशाल क्या है बेटा भाववाचक संज्ञा है आपके पास। विशाल क्या है आपका भाववाचक संज्ञा। विशाल क्या है बेटा? भाववाचक संज्ञा है। ये क्या बेटा बार बार संज्ञा। उसका देश, देश क्या है बेटा? जातिवाचक है। देश क्या है? जातिवाचक संज्ञा आपका। ठीक है, इस तरह से आपने छांट लिया, क्वेश्चन नंबर दो का आंसर हो गया। ठीक है, आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है बेटा। इनमें से भाववाचक संज्ञा चुनिए। तो देखिए बेटा, घरना है, लोहा है, गंगा है, बनारस। बेटा बनारस तो नाम है, ठीक है, एक जगह का, तो ये तो व्यक्तिवाचक है। गंगा भी एक पर्टिकुलर, ठीक है, नाम है एक नदी का, तो ये तो आपकी क्या है, व्यक्तिवाचक है, गंगा और बनारस तो ठीक है। लोहा आपके लिए क्या है, जातिवाचक है, पूरी जाति को दिखाता है लोहा, बहुत कुछ हो, बहुत तरह के लोहे हैं। और क्या है आपका भाव, जिसको सिर्फ महसूस होता है वो क्या है आपका घरना। तो इसका आंसर क्या हो गया बेटा, घरना हो गया। ठीक है, तीसरे क्वेश्चन का आंसर घरना हो गया। इस तरह से आपकी वर्कशीट पूरी होगी बेटा। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से में आ गई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।